तो इस सीरीज़ में क्या आपको क्वेश्चन मार्क की वैल्यू फाइंड करनी है? तो चलिए इस सीरीज़ का लॉजिक देखते हैं। लॉजिक क्या है? देखिए, इसमें क्या हो रहा है? वन का क्या हो रहा है? स्क्वायर हो रहा है। तो कितना हो रहा है? वन हो रहा है। इसके बाद यहाँ पे क्या हो रहा है? टू का क्या हो रहा है? स्क्वायर हो रहा है। तो फोर आ रहा है। फिर क्या हो रहा है? थ्री का स्क्वायर हो रहा है। ओके, यहाँ पे क्या हो रहा है? फोर का स्क्वायर हो रहा है। यहाँ पे फाइव का, ठीक है, स्क्वायर हो रहा है। यहाँ पे सिक्स का, और यहाँ पे क्या हो रहा है आपका? सेवन का। तो सेवन का स्क्वायर क्या होता है? फोर्टी नाइन होता। यहाँ पे क्या होगा? तो एट का क्या होगा? स्क्वायर होगा। तो एट का स्क्वायर क्या होता है आपका? सिक्सटी फोर स्क्वायर होता है। ओके, तो क्वेश्चन मार्क की प्लेस पे क्या आएगा आपका? सिक्सटी फोर आएगा। ओके दोस्तों।